हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और आज हम बात करने वाले हैं TATA के Nexon EV के बारे में और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स। तो आइए video में लास्ट तक बने रहिए।
तो फ्रेंड्स, ये है TATA Nexon EV की ड्राइंग। अभी तक कंपनी ने नेक्सॉन की 13,500 यूनिट से भी ज़्यादा सेल कर चुकी है। इस कार की हमेशा प्री बुकिंग चलती है, मतलब कि ये कार आप कंपनी से डायरेक्टली नहीं खरीद सकते। इस कार की हमेशा शॉर्टेज रहती है। बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट Electricvehicle पे सब्सिडी देती है, बट बहुत सारी स्टेट ऐसे भी हैं जहाँ पे सब्सिडी बिल्कुल नहीं मिलती है, जैसे उत्तर प्रदेश, केरल, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, एमपी, आंध्र प्रदेश, पंजाब। TATA की ये एसयूवी फुल्ली Electric और नए नए लेटेस्ट features के साथ फुल्ली लोडेड है। दोस्तों, अभी हमने इसकी रूफ पे वाइट कलर कर लिया है और जहाँ जहाँ डार्क एरियाज़ हैं टायर्स के और टायर्स के पीछे के, तो हम उसको पहले अभी कलर कर रहे हैं लाइट एंड डार्क का। तो दोस्तों, ये एक इंडिया का बहुत ही बड़ा डाउन पॉइंट है कि यहाँ पे एक ही इंडिया में, एक ही देश में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रूल्स हैं, अलग-अलग गवर्नमेंट अलग-अलग तरीके से सारे रूल को अप्लाई करते हैं और फॉलो करते हैं। दोस्तों, TATA कंपनी अपने ही देश इंडिया की कंपनी है। दोस्तों, ये कंपनी अपनी सेफ्टी और मजबूत बिल्ड क्वालिटी के लिए हमेशा सुर्खियों में बनी रहती है। दोस्तों, ये कंपनी बहुत ही स्पीड से मारुति सुजुकी को टक्कर देते हुए आगे निकलने वाली है। अभी हम नेक्सॉन में नेक्सॉन की real colour Persian blue colour से इसको, इसकी बॉडी को अब हम पेंट करेंगे। अभी हम इसके बोनट को पेंट कर रहे हैं। ये कलर थोड़ा डार्क लग रहा है, बाद में हम इसमें वाइट भी मिला के इसको रियल कलर ला सकते हैं। तो दोस्तों, ये रहा इसका रियल कलर। मैंने अभी इसकी बॉडी को कंप्लीट कर लिया है। अभी हम इसमें लाइट, जहाँ पे लाइट है वहाँ लाइट कलर करेंगे, जहाँ पे डार्क है वहाँ डार्क कलर करेंगे। दोस्तों, अभी बहुत टाइम हो गया है और ये painting अभी कंप्लीट नहीं है, तो हमें अभी बहुत भूख लग रही है, तो हम अभी चलते हैं, थोड़ा खाना खा लेते हैं। तो ये रहा खाना आ चुका है। तो अपन खाना खाने के बाद video शूट करते हैं। यहाँ पे हमने कुछ जगह पे लाइट एंड डार्क शेड दे, दे दिया है। हालांकि हम अकेले ही video को शूट कर रहे हैं, इस वजह से हम पूरी वीडियोस को अच्छे तरीके से नहीं बना पाएंगे, तो आप इससे भी देख के बहुत ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। अभी हम इसके अलॉय को पेंट कर रहे हैं। इसको पेंट करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, आपको बहुत केयरफुली पेंट करना है। इसमें अलॉय के सिक्स होल होते हैं, आपको इसे काउंट करके ड्राइंग करने के बाद ही पेंट करना है अच्छे से, ताकि आपकी painting ख़राब ना हो। थोड़ा भी कम ज़्यादा इधर उधर होने पे वो ओरिजिनल लुक नहीं आ पाता है, ओरिजिनल वाली फीलिंग नहीं आ पाती है, तो वो कार ओरिजिनल नहीं लगेगा। तो आपको बहुत ही केयरफुली सारी चीज़ें अच्छे से देख के बनाने हैं।
दोस्तों, मैंने इसके टायर पे बहुत ज़्यादा काम नहीं किया है, मुझे ऐसे ही थोड़ा लुक आने लगा था तो फिर मेरा मन ख़त्म हो गया, तो मैंने फिर इसको इतना इनकम्प्लीट ही छोड़ दिया। टायर पे मैंने इसके ज़्यादा डिटेलिंग नहीं की है। दोस्तों, ये कार या ऐसी कार बहुत लोगों का सपना होता है एंड ऑफ कोर्स अपन का भी है, तो मैंने इसकी painting इसीलिए बना डाली इतने मन से। दोस्तों, अब हम इसके फॉग लैंप को पेंट करने जा रहे हैं। दोस्तों, इसका डिज़ाइन इतना मस्कुलर एंड प्यारा है, इसमें मुझे पेंट करते हुए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये लग रहा है, बहुत ही मज़ा आ रहा है। अभी हम फॉग लैंप के नीचे डार्क एरिया जो है वहाँ पे हम डार्क कर रहे हैं। फॉग लैंप में बहुत सारे कलर हैं, ब्लैक है, ग्रे है, वाइट है और लाइट ब्लू है। अब हम डोर हैंडल के ऊपर जहाँ पे लाइट शेड नज़र आ रहा है, हम वहाँ पे अब वाइट कलर से वहाँ पे लाइट शेड देने की कोशिश करेंगे। नंबर प्लेट के नीचे डार्क कलर है तो हम वहाँ पे डार्क कलर करेंगे और उसके ऊपर जो डिज़ाइन है, ग्राफिक बना हुआ है TATA का, वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। वो मैं अपनी वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में दिखाया हूँ। तो बाकी की डिटेलिंग हम आपको वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में दिखाएंगे और हम आर्टिस्ट के लिए एक आर्टिस्ट वर्जन और लंबी वीडियो होगी वो लेकर आएंगे आपकी डिमांड पे।